Hello viewers, UnboxingIndia में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे जो डिवाइस है ये है OnePlus Nord CE2 5G smartphone. जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के भर भर के कमेंट आ रहा था कि मैं इस स्मार्टफोन की UNBOXING करूं, तो फाइनली मैं इसी स्मार्टफोन के Retail Box को यहाँ पे लेके आ गया हूँ। काफ़ी सारा स्पेसिफिकेशंस वगैरह इस स्मार्टफोन के बारे में इस बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है और जो कलर है ये है ब्रह्मा ब्लू कलर। तो इस वीडियो में इसी स्मार्टफोन को UNBOXING करेंगे, जानेंगे इसी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स में, फोन की स्पेसिफिकेशंस, प्राइस। तो गाइस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पे नया है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे गए दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही साथ मुझे फॉलो करने के लिए, मुझसे जुड़ने के लिए कोई भी सवाल करना चाहते हो इंस्टाग्राम नीचे डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो करके रखिए। और यहाँ पे बॉक्स हो चुका है अनबॉक्स OnePlus Nord CE2 का और यहाँ पे एक सेक्शन देखने को मिल रहा है। इसी सेक्शन के अंदर क्या कुछ है चलिए देख लेते हैं। सेक्शन के अंदर अगेन एक सेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है और एक ट्रांसपेरेंट केस कवर, बढ़िया सा ट्रांसपेरेंट केस कवर दिया गया है। और ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन, काफ़ी सारा डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। सिम इजेक्टर है और ये रहा दोस्तों OnePlus Nord CE2 smartphone, कुछ इस तरीके से प्रोटेक्शन के साथ में दिया गया है। मैं इस डिवाइस को आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और प्राइस भी बताऊंगा, प्राइस क्या है, उस हिसाब से डिवाइस कैसा है, रिव्यू करूंगा। तो गाइस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और यहाँ पे देख सकते हो ये स्मार्टफोन ब्लू कलर में, बहामा ब्लू कलर में मेरे पास ये डिवाइस है। और चलिए इस डिवाइस को रखते हैं, बाकी कंटेंट्स क्या कुछ दिया गया है थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो एक अडॉप्टर दिया गया है। ये जो अडॉप्टर है ये सपोर्ट करता है 65 वाट सुपर वोक चार्ज। जी हाँ दोस्तों, ओप्पो का जो सुपर वोक चार्जिंग सपोर्ट है ये इसमें दिया गया है। और यहाँ पे एक रेड टाइप सी केबल दिया गया है जो डाटा ट्रांसफर एंड चार्जिंग के मामले में काम आएगा। और चलिए फिलहाल इस प्रोटेक्शन से डिवाइस को यहाँ पे हमने निकाल दिया है और यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिजाइन के साथ ये OnePlus Nord CE2 5G smartphone देखने को मिल रहा है। जो डिवाइस है काफी बढ़िया लुक्स के साथ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ग्लोसीनेस डिजाइन बैक बॉडी में देखने को मिल रहा है, OnePlus का ब्रांडिंग और साथ ही साथ यहाँ पे triple rear camera, LED flash और डिजाइन बहुत ही अट्रैक्टिव है दोस्तों। कलर जो ब्लू कलर है ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव डिवाइस को यहाँ पे बना रहा है। और डिवाइस की जो बैक बॉडी है गाइस वो यहाँ पे ग्लास का इस्तेमाल किया गया है। और डिवाइस की यहाँ पे लेफ्ट साइड में पावर लॉक अनलॉक बटन दिया गया है। और डिवाइस की नीचे की तरफ देखा जाए स्पीकर ग्रिल है, टाइप सी पोर्ट लगाया गया है, primary microphone, 3.5 mm audio jack, device की साइड में volume up and down button, SIM tray, ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन भी दिया गया है। और डिवाइस की ओवरऑल देखा जाए बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन, लुक्स बहुत ही शानदार है। डिवाइस के प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे तो खास करके स्मार्टफोन के लुक्स डिजाइन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। OnePlus Nord 2 के कंपैरिजन में या फिर OnePlus Nord के कंपैरिजन में ये डिवाइस लुक्स के मामले में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और इस स्मार्टफोन की जो वेट है वो अभी काफ़ी कम है, 173 ग्राम फ़ोन की वेट रखा गया है। और इस स्मार्टफोन की थिकनेस भी बहुत ही कम है, 7.8 mm थिकनेस के साथ ये डिवाइस है। और अगर आपको भी इस स्मार्टफोन के लुक्स डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के लिए लाइक करें और नीचे कमेंट करके जरूर बताइए ये स्मार्टफोन के लुक्स आपको कैसा लगा। चलिए सेटअप कर लेते हैं सभी चीज़ों को यहाँ पे। और चलिए फिलहाल बात करते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। उससे पहले गाइस मैं यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया, जिसकी वजह से हमने काफ़ी कम वक्त में 500 के सब्सक्राइबर गेन कर लिया है। अब बारी है हमें 1 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट करने का। तो गाइस भर भर के इस रेड आइकन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। वीडियोस देखते हो, फॉलो करते हो, लेकिन सब्सक्राइब करना कहीं ना कहीं भूल जाते हो, तो सब्सक्राइब करके रखिए, आने वाले वीडियोस में मजेदार वीडियोस मिलता रहेगा। और इसी स्मार्टफोन की अगर हम बात करें डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पे एमोलेड स्क्रीन दिया गया है, एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का इसमें डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में H D R ten plus supported है। जो स्क्रीन साइज है पंचोल स्क्रीन यहाँ पे देखने को मिल रहा है 6.43 इंचेस का यहाँ पे full H D plus screen, thousand eighty to two thousand four hundred का पिक्सल्स, 409 पीपीआई रखा गया है। और फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, यानी बैक भी ग्लास है, फ्रंट भी ग्लास है। एक अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले, यानी बहुत ही अच्छा एक इस स्मार्टफोन में डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहेगा। परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस में एट जी बी रैम है, one twenty eight G B internal storage दिया गया है। और इस स्मार्टफोन में एंड्रॉयड वर्जन 11 है और यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम ऑक्सीजन ओएस जो यहाँ पे वन प्लस में दिया जाता है, वन प्लस ऑक्सीजन ओएस 11 दिया गया है। और यहाँ पे मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 प्रोसेसर दिया गया है, जो एक 5G processor है, डिवाइस भी 5G है, सिक्स एन एम फैब्रिकेशन में ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड के साथ में। इसके अलावा जीपीयू के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे माली G sixty eight M C four G P U दिया गया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में, गेमिंग के मामले में एक बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस इस स्मार्टफोन में दिया गया है। और ख़ास करके जो प्रोसेसर है मीडियाटेक डायमेंसिटी 900, वो भी काफ़ी एक बढ़िया प्रोसेसर है। और बैटरी परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। 4500 मिली एम्पियर बैटरी है, सुपर वूक चार्ज सपोर्ट है 65 वाट का। और डिवाइस में फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक सभी ऑप्शन अवेलेबल है। और यहाँ पे देख सकते हो फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी फास्ट है, वन प्लस में काम करता हुआ नजर आ रहा है। इस स्मार्टफोन में काफ़ी एक अच्छा यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है जो काफ़ी फास्ट है। इसके अलावा फेस अनलॉक से भी इस स्मार्टफोन को आप अनलॉक कर पाओगे। सभी ऑप्शन कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा दिया गया है इस स्मार्टफोन में। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर। इसमें हमें ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलता है, जो प्राइमरी कैमरा है, 64 मेगापिक्सल अपर्चर एफ वन एट के साथ में है। इसके अलावा अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी इस स्मार्टफोन में है जो 8 मेगापिक्सल अपर्चर है F one point F two point two के साथ में है। इसके अलावा यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा लेंस दिया गया है जो अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ में है। डिवाइस में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी और यहाँ पे तरह तरह की ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। आप यहाँ पे अच्छी तरीके से फोटोग्राफी कर सकते हो इस स्मार्टफोन के साथ में। वीडियोग्राफी के ऊपर बात करूँ तो यहाँ पे अल्ट्रा स्टेबल वीडियो है, फोर के वीडियो इस स्मार्टफोन के रियर कैमरा के साथ में कर सकते हो। Ten eighty P thirty F P S, sixty F P S, hundred twenty F P S तक सपोर्ट है। देख सकते हो कुछ कैमरा सैंपल सेल्फी बहुत ही मज़ेदार है। जी हाँ दोस्तों, आउटपुट बहुत ही शानदार, डिटेल बहुत ही अच्छा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली इस स्मार्टफोन के कैमरा के मामले में काफ़ी अच्छा काम किया गया है वन प्लस की तरफ से, और इस स्मार्टफोन में आपको एक अच्छा कैमरा रिजल्ट देखने को मिलेगा। डे लाइट हो, इंडोर हो या फिर आउटडोर कंडीशन में भी डिवाइस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। ये जो OnePlus Nord C E two five G smartphone है, इस स्मार्टफोन की इंडिया में प्राइस रखा गया है eight G B one twenty eight G B internal storage variant का twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ये डिवाइस है। और इसी स्मार्टफोन में और एक वेरिएंट है जो आता है six G B RAM and six one twenty eight G B internal storage के साथ में, और उसी स्मार्टफोन की प्राइस है twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर थाउजेंड का डिवाइस है। तो मेरे ख्याल से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में eight G B one twenty eight G B बेहतर होगा। तो यही है दोस्तों OnePlus Nord CE two smartphone की अनबॉक्सिंग। मुझे प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत ही अच्छा डिवाइस लगा। आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और ऐसे ही मैं हमेशा इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूंगा इसी उम्मीद के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।